कुछ error specific region में सिमीत है मैं आपको विश्वास दिरना चाहता हूँ पुक्ता जानकारी आने पर दोशियों को कड़ी से कड़ी उनके उपर कारवही की जाएगी इन्टिये हो या इन्टिये में कोई भी बड़ा विक्ति हो जो इसमें दोशिय पाये जाएगा इसके खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी इस पूरे प्रकरण में सरवोज और प्राथमिक्ता विद्यार्थियों की भविश्य को दी जाएगी मैं आपको यह भी शुचित करना चाहूंगा सरकार एक हाई लेभूल कमीटी गठन करने जा रहिए जो इस बार प्रकरण में एंटिय की समद्ध में मैंने पहले भी कहा है एंटिय की समद्ध में कई विशे समने लाया हैं एंटिय की स्ट्रक्चर एंटिय की फंक्शनिंग एग्जामिनेशन प्रोशेस ट्रांस्परेंशी और डाटा सेकुरिटी प्रोटोकल को और इंप्रूब करने के लिए उस उच्चस्तेरिय कमिटी से रेकॉमेंडेशन अफिकीत रहेगी हम जीरो एरोर की परिक्षा की लिए प्रतिबद्ध है हमारी सरकार ने दो हजार चोवीस में पहली बार पब्लिक एग्जामिनेशन प्रिविंशन आफ उनफियर मींस आट को भी लाया है विद्यार्ति हमारी देश की भविश्य है मैं सभी से उन्रोद करता हूँ इस संबेदन से लिशू पे किसी भी तरह की अफवा पहलाने का कोशिश ना किया जाए या सारे चीजों को राजनितिक द्रिश्चे से देखा ना जाए मित्रों फिर अंतर में मैं आपकी स्वयोग चाहता हूँ देश की इलाखों विद्यारतियों की जो ग्रामीन गरीब मेदावी विद्यार थी नीट की परिख्या में अच्छे नंबर के साथ अच्छे रैंक में खड़े हैं आइसोलेटर घटना के लिए उनकी क्यारियर को होस्टेज में ना रखा जाए मैं फिर अस्वस्ट करता हूँ सरकार किशी भी गुनेगार को किशी भी सुधार के लिए हम तयार है किशी भी गुनेगार को हम छोड़ेंगे नहीं कड़ी से कड़ी कारवाई होगी कारवाई के लिए सारे पुक्ता प्रमान तत्य एक लीगाल अन लॉजिकल एंड की एक वारियता रहती है आवशक्ता रहती है इस पे सरकार गंभिरता से सारा विश्यों को लिया है